गुद मॉर्णिंग ओल अफ यू हमारा चैप्टर नमबर फाइब था साइल रख्शन्स इससे पहले कि वीडियो में हम साइल रख्शन्स की डेफिनिशन्स इसकी इंपोर्टेंस और साइल रख्शन कौन कौन से फैक्टर से इसको अफेक्ट करते हैं इसके मेकनिस के बारे में हम डिसकस कर चुके थी अब हम इस वीडियो में बात करेंगे इसके कुछ एकुपमेंट्स की जो साइल रख्शन्स में यूज किये जाते हैं जैसे कि आप देखिए आपके हैमर मिल बॉल मिल, फ्लूट एनरजी मिल और डिसिंटिग्रेटर है आपके ये चार एकुपमेंट्स हैं जो आपके स्लेवस में दे रखें इसलिए हम सिर्फ इन चार के बारे में ही आगे डिसकस करेंगे और आपके आपको बता दू कि अगर इन चारों कैसे किसी पे भी एक्जामने कुशन्स आता है इस तरीके से कि write a note on hammer mill ball mill या fluid energy mill या disintegrator इस तरीके से भी पूछ सकता है या इस तरीके से भी आ सकता है कि write a note on hammer mill या explain the construction working advantage and disadvantage of hammer mill with suitable diagram तब आपको ये सारी चीज़े बतानी होंगे इसमें ठीके तो सबसे पहले हम बात करते हैं hammer mill के बारे में तो देखिए अगर आपका hammer mill आता है एक्जाम में तो आपको सबसे पहले बताना होगा इसका principle hammer का मतलब क्या होता है आपका हतोड़ा ठीके हतोड़े वाली मसीन अगर कहा जाए तो तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी principle की principle का मतलब क्या होता है इसका सिंधान की कि सिंधान पर काम करता है तो it is based on impact impact का मतलब होता है तक्राव ठीके तो इसका सिंधान क्या है कि ये तक्राव पर काम करता है impact पर work करता है next आपका आता है construction construction का मतलब होता है उसकी सरचना कैसी है या बनावट कैसी है आपकी hammer में की तो देखिए सबसे first point इसमें है कि it consists of strong metal casing and closing central shaft to which many hammers are fixed इसका मतलब क्या है कि इस strong metal का बना हुआ होता है और enclosing का मतलब होता है कि इसके अंदर central shaft बंद होते हैं और उसमें क्या लगे हुए होते हैं hammers means हतोरे fix होते हैं उसमें किसमें आपके central shaft में हतोरे hammers fix होते हैं और यह आपका strong metal का बना हुआ होता है next point आपका है कि at the lower side there is a screen through which powder passes means इसमें नीचे की side पे आपके एक सीफ like छणनी लगी हुई होती है जिससे हमारी जो solid materials है वो इस hammers की मदद से breaks हो जाते हैं और powder form में convert होके pass हो जाते हैं किसके तुरू पास हो होते हैं आपके screen के तुरू पास हो जाते हैं आपके next point है there is a feed inlet and product outlet इसमें feed inlet क्या होता है आपके जहां से हम solid materials को इसके अंदर फिल कराते हैं वो आपका कहलाता है feed inlet और product outlet जिसके तुरू हम powders को collect कर लेते हैं तो आपका कहलाता है product outlet यह आपकी construction थी अब हम बात करते हैं इसके diagram देखिए यह आपका hammer mill का diagram है आपका hammer mill होता है वो आपका कुछ इस तरीके से machines आपकी होती है तो देखिए इसमें मैं बात कर रही थी ने central soft जो होते हैं soft means यह चीज जो है यह आपकी soft कहलाती है जिससे आपके hammers fixed होते हैं यह आपके hammers यह देखिए कि hammers है यह आपके क्या है इस पर attach है hammers fixed है ठीक है यहां आपका feed in light है इसके through हम क्या करते हैं इसमें solid materials को fill कराते हैं यह चाहें तो hopper भी लगा हुआ हो सकता है जिसके through हम क्या कराते हैं अपने solid materials को इसमें fill कराते हैं उसके बाद क्या करते हैं कि यह hammers जो होता है इस साफ्ट की वज़े से रोटेट करेगा जब यह रोटेट करेंगे तो हमारे जो solid materials हैं वो इनसे टकराएंगे hammers से means impact होगा वो टकराएंगे और वो पावडर फॉम में convert होगे convert होने के बात देखिए यहाँ उने के बाद सक्क्री लगी होई है इसके through वो powders जो है नीचे यहाँ पे collect होते रहेंगे यहाँ पर product ाउटलेट है जिसके through हम यहाँ पे इसको collect कर लेंगे यहाँ आपका क्या है hammer mill का डाइग्राम है ठीक है अब हम बात करते हैं इसके working की working means इसकी कार रह पढ़ा ली यह यह कैसे काम करता है हमारी hammer mill तो देखे सबसे first point है इसमें during operation means operation के दौरान central shaft rotates with high speed ठीक है मतलब जब हम इसमें अपना solid materials fill करा देते हैं तो central shaft क्या करेगा जब हम इसको start कराएंगे तो वह बहुत ज़्यादा high speed में rotate करेगा घूमना start करेगा उसके बास next point है कि the hammers hit the material entering from field inlet and powder material is collected through the outlet means जब बहुत ज़्यादा central shaft high speed पे rotate करेगा तो हमारे hammers क्या होंगे उस solid materials को hit करेंगे means उससे टकराना start कर देंगे तो जब वह उस material से टकराना start करेंगे तो वह उसको धीरे-धीरे उसके size को कम करना start कर देंगे means उसे powder form में करना start कर देंगे और हम उसको फिर seeps के थुरू sorry screen के थुरू collect कर लेंगे कहां पर outlet में उस powder को हम collect कर लेंगे यह इसकी working है जैसा कि मैंने आपको पहले ही diagram में भी एक बार explain किया हुआ है दुबारा से एक बार diagram के बेस पर आपको समझा देती हूं जैसे कि देखिए diagram है यह हमारे hammer milk का feed inland के थुरू हम solid materials को इसमें फिल कराएंगे और उसके बाद center shaft जिस पे हमारे hammers attached है वो क्या करेंगे rotate करेंगे high speeds पे hammers क्या करेंगे उस materials के साथ तक्राना start करेंगे hit करेंगे उसको और धीरे धीरे उसके size को break करेंगे तोड़ना start कर देंगे और फिर वो धीरे धीरे जो हमारा powders है screen के help से हम उसको outlet product outlet के थुरू collect कर लेंगे यह आपका पूरी working है किसकी हमारे hammer mills की अब हम इसके advantage की बात करते हैं तो advantage में है used for producing intermediate grade of powder means हमारी hammer mills जो होती है वो intermediate grade of powder बनाते है means जो हमारे solid materials होता है उसको के size को कम करती है लेकिन पूरी तरीके से powder में convert नहीं कर पाती है ठीक है second है use for side reduction of root leaves bark etc means जो हमारी crude drugs होती है से root है या leaves या bark है इसके लिए हम hammer mills कर सकते हैं अब हम बात करते हैं इसके disadvantage की means हानिया क्या-क्या है इसकी तो देखिए due to high speed heat is generated जब यह बहुत ज्यादा high speed पर work करता है तो इसमें automatically अपने आपी heat generate हो जाती है जिसकी वज़े से क्या होता है कि जो हमारे heat sensitive materials है means कुछ ऐसे substance या ऐसे हमारी drugs होती है जो heat के contact में आने पर क्या होती है है या खराब हो जाती है तो इस टाइप की drugs के लिए हम hammer milk का यूस नहीं कर सकते हैं यह आपके hammer milk था जिसमें हमने डिसकस किया था उसका principle constructions डाइग्राम वर्किंग advantage and disadvantage I hope आपको hammer milk समझ में आ गया होगा अब हम बात करते हैं अपने next equipment की या यह instrument की जो हमारा है ball milk ठीक है इसको ball milk को और क्या कहते हैं पॉट मिल या जार मिल भी बोलते हैं ठीक है आपको जो ball milk equipment है उसको हम पॉट मिल और जार मिल भी कहते हैं अब हम बात करते हैं इसके principle की principle में क्या है कि यह impact और attrition पर वर्क करता है जैसे कि मैं इससे पहले की वीडियो में आपको बता चुकी हूँ impact का मतलब होता है टक्राप और attrition का मतलब होता है घर्चण means एक दूसरी का आपसमें रगड़ खाना इस तरीके से तो किस पर वर्क करता है यह combined impact और attrition पर वर्क क जो होती है आपका दो पार्ट में डिवाइड किया गया है hollow slender होती है और इसमें बॉल होती है जैसा कि देखिए first point में आपका क्या है कि the mill consists of a hollow metal slender rotating on its horizontal axis means यह hollow slender होता है खाली slender होता है जिसके अंदर बॉल्स को फिल किया जाता है और यह अपनी ही एक्सिस पर rotate करता है गूंता है नेस्ट पॉइंट है कि the slender may be of metal porosling और rubber and fixed on metallic frame means जो हमारे slender होता है वो metal porosling या rubber का बना हुआ होता है और वो किस पर attach है या fix होता है हमारे metallic frame से attach होता है नेस्ट पॉइंट है कि it contains steel heavy walls about 2-5 cm in diameter means इसके अंदर जो walls होती है वो हमारी steels की बनी हुई होती है जिनका diameter 2-5 cm तक होता है अब हम बात करते हैं इसके diagram तो देखिए ये ball मिलका diagram है हमारे ball मिलका diagram इस तरीके से है कुछ जिसमें देखिए उपर inlet लगा हुआ है जिसके through हम क्या करेंगे जो हमारा solid materials होगा उसको इसमें fill कराएंगे ठीक है देखिए जैसे हमारा उपर cylinder है means यह जो है यह एक हमारा cylinder है जिसके अंदर balls यह बड़ी-बड़ी सी जो आपको दिख रहे हैं gold circles यह हमारे balls है ठीक है, hollow slender के अंदर हमारे ये balls हैं, तो जब हम क्या करेंगे, और ये हमारा, जो small से आपको drop दिख रहे हैं, ये हमारा materials है, ये heavy base है, steel balls है, और ये हमारा, ये जो है, side से ये, ये हमारा metallic frame है, जिससे हमारा hollow slender क्या है, attach है, अब इसमें क्या होगा, कि जब हम balls, इसमें, hollow slender के अंदर हमारी balls है, हम inland के थुरू कोई भी feet, इसमें fill कराएंगे, और जब ये rotate करना start करेगा, इस metallic frame से cylinder attach है, तो ये क्या करेगा, इस पर जब इसको start कराएंगे, तो ये इस direction में, ये जो है, इस direction में ये घूमना start करेगा, इ जब ये rotate करेगा, तो ये balls जो होगी, cylinder से भी चकराएंगे, और powders भी उपर नीचे rotate करेंगे, तो ये powders भी cylinder के अंदर inner surface से क्या करेंगे, चकराएंगे, और ball से भी चकराएंगे, तो इसमें impact और attrition होगा, जिसकी वज़े से solid materials break होकर powder form में convert होंगे, जब ये process हमारी continuously होती रहती है, और एक time के बाद क्या करेंगे, हम इसी inlet के थूरू इस powders को collect कर लेंगे, निकाल लेंगे, ठीक है, ये इसकी constructions थी, अब हम बात करते हैं इसकी working की, अब हम बात करते हैं इसके working की, तो working में देखिए सबसे first point है कि the solid material या drug is placed into the cylinder and lid is closed, means हम lid के थूरू जो solid materials है, उ इसके बाद है कि the slender rotates on its own axis, और जो slender होगा, वो किस से test है हमारा metallic frame से, तो वो अपनी ही axis पर क्या करेगा, rotate करेगा, घूमना start करेगा, उसके बाद next point है कि the speed of rotation is very important, तो जो हमारी speed होगी slender की, rotate करने की, घूमने की, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है, because क्योंकि अगर low speed तो the mass of balls will slide on a roll over each other and only a negligible amount of side reduction will occur, इसका मतलब है कि अगर बहुत ही ज़्यादा कम speed होगी, तो हमारी balls क्या होगी कि एक ही side पर वो भूमती रहेंगी, और उसकी वदे से क्या होगा, कि जो हमारा powder या solid materials है, वो powder form में करवट नहीं होगा, या breaks नहीं होगा, जैसा कि देखी, आ slander होगा, तो जो हमारी balls होगी, वो सारी एक ही side पर आकर rotate करेंगी, मतलब एक ही side पर attach हो जाएगी, अगर बहुत कम speed होगी तो, और जिसकी वज़े से क्या होगा, हमारा size reduction है, वो नहीं हो पाएगा, अब अगर देखी, at high speed, अगर ज़्यादा speed होगी, तो उसकी वज़े से क आँगी, balls गिरना स्टार्ट करेंगी, centrifugal force हो जाएगा, उसकी रोटेशन की वज़े से, जिसकी वज़े से हमारा powders नहीं होगा, या हमारे जो solid materials है, वो भी breaks नहीं हो पाएगे, देखे जैसे कि आप high speed वाले diagram में देख सकते हैं, अगर बहुत ज़्यादा speed होगी, तो balls powder material है, वो कुछ इस तरीके से होगा, जिसकी विज़े से क्या होगा, हमारा bricks powder नहीं होगे, अब देखिए, जो बिल्कुल सही speed है, वो आपकी क्या है, कि two-third of the speed, अगर हम इतनी speed लेके चलते हैं, तो centrifugal force just occurs with the result, that the balls are carried almost to the top of the mill and then fall in, ठीक है, अगर हम इस तरीके से करेंगे, देखिए, क्या होगा, हमारा कुछ correct speed है, वो इस तरीके से होगी, means हमारी balls जो है, वो कुछ इस direction में rotate करेंगी, जिसकी वज़े से क्या होगा, कि हमारे जो powder है, वो break होगी, break होना स्टार्ट करेगा, और उसका size भी कम हो जाएगा, तो हमको correct speed रखनी है, बहुत जादा high speed भी size reduction हो पाएगा, ठीक है, अब हम बात करते हैं, इसके advantage की, means इससे क्या क्या लाव है, तो देखिए, first point है, it can be used for continuous operation, continuous operation क्या है, कि हम इसको regularly लगातार, इसका हम use कर सकते हैं, अगर हमें एक बार में bulk में powder करना है, को solid materials का, तो हम उसको continuously use कर सकते हैं, if sieve or classifier is attached to the mill, और जो हमारा size separation होगा, means size का reduction होगा, वो संके संग sieve होता जाएगा, या classifier होता जाएगा, means एक जगे हम उसको sieve out करके collect करते रह सकते हैं, नेस्ट आपका है कि it is capable of grinding different materials of wearing hardness, means ये capable है, अलग लग तरह के hardness type के जो materials होते हैं, means कठोर materials होते हैं, उनको grind करने में, नेस्ट आपका है कि the mill is suitable for weight और dry grinding, means weight means जो आपके moisture type के होते हैं, means गीले type के जो हमारी होते हैं, कुछ drugs और जो कुछ dry form में होती हैं, उन दौनों के लिए ही ये suitable है, नेस्ट हम बात करते हैं, इसके disadvantage की, तो देखे, disadvantage में क्या है, कि the ball mill is very noisy machine, if the casing is of metal, noisy means बहुत जादा ये आवाज करती हैं, vibration करती हैं, क्योंकि ये metal की बनी हुई होती हैं, और इसमें balls भी होती हैं, तो जब ये rotate करती हैं, अपने own axis पे, तो ये बहुत जादा noisy और vibration produce करती है नेस्ट पॉइंट आपका है, wear occurs from the balls as well as from the casing which may result in contamination of the product, means अगर जो हमारी balls होगी, वो क्या होगी, खराब हो जाएगी, या corrosion आ जाएगा, या कुछ हो सकता है, तूट-फूट कुछ हो जाए, तो वो क्या करेंगी, कि उसके अंदर जो हमारा product होगा, वो भी contaminate होगा, खराब ह हो जाएगा, ठीक है, तो हमें इस चीज का भी धान रखना है, कि जो balls है, वो सही हो, उनमें किसी भी तरह की कोई problem ना हो देखने में हो सकता है, कि उस पर कोई materialistic हो, कोई दूसरे टाइप का, तो वो भी contaminate कर सकता है हमारे product को, तो हमें ये सारी चीज का इसमें ध्यान रखन होगा, तो आपका ball mill भी complete हो गया है,